आज आपको कहानी सुनाएँगे अरविंद स्वामी की। अरविंद स्वामी एक ऐसा चेहरा जिसे 90s के दशक में लोगों ने एक सबसे बड़ा हीरो मान लिया था। साउथ से आया एक ऐसा हीरो जिसने हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री पर भी अपनी धाक जमा ली थी। अचानक अरविंद स्वामी गायब कहाँ हो गए? क्या वो वाकई में एक्टर नहीं बनना चाहते थे? क्या वो डॉक्टर बनना चाहते थे? फिर वो एक्टर कैसे बने? कैसे हिंदी फ़िल्मों पर छा गए? कैसे उनका कोई भी गॉडफादर नहीं था इंडस्ट्री में, फिर भी उन्होंने बहुत कमाल की फ़िल्में दी। और इन दिनों अरविंद स्वामी क्या करते हैं? ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, लेकिन हम आगे बढ़ें। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अरविंद स्वामी की कहानी। अरविंद स्वामी का जन्म 18 जून 1970 को एक बहुत ही रिच घराने में हुआ था। इनके पिता साउथ के बहुत जाने माने इंडस्ट्रियलिस्ट रहे हैं, वी डी स्वामी, और इनकी जो माँ थी वो एक बहुत ही मशहूर भरतनाट्यम नृत्यांगना रही। इकलौते ये बेटे थे अपनी माता पिता के। तो जब बड़े होने लगे तो इन्होंने अपनी एक ख्वाहिश अपने पिता के सामने रखी कि आ, मैं बड़े होकर डॉक्टर बनना चाहता हूँ। लेकिन पिता ने सिरे से इस ख्वाहिश को नकार दिया। उन्होंने कहा कि हमारा बहुत बड़ा बिजनेस है, स्टील का, इंजीनियरिंग का, हम एक्सपोर्ट के बिजनेस में हैं, ये बहुत बड़ा एम्पायर है। अगर तुम डॉक्टर बन जाओगे तो इतना बड़ा एम्पायर कौन संभालेगा, और तुम्हारे कोई दूसरा भाई बहन भी नहीं है। खैर, अब अरविंद स्वामी मन मारकर अपनी पढ़ाई करने लगे। असल में वी डी स्वामी को एक आदत थी कि वो चाहते थे कि उनके बेटे को पैसे की सही वैल्यू पता चले, और इसीलिए इतना रिच होने के बावजूद वो उस ज़माने में अरविंद स्वामी को रोज़ाना सिर्फ दस रुपए दिया करते थे कि इसमें आपको अपना खर्च चलाना है। इधर अरविंद स्वामी के शौक बहुत अच्छे थे, महँगे थे, अब उन्हें अपने शौक भी पूरे करने होते थे। तो उन्होंने उसका एक तरीका निकाला। तरीका ये निकाला कि उन्होंने मॉडलिंग करना शुरू कर दिया, क्योंकि दिखने में अच्छे थे। मॉडलिंग में उनको पसंद किया जाता था, उन्हें फोटोग्राफ्स खिंचाने होते थे और उसके बदले पैसा मिल जाता था। ये बात एट्टीज़ की है। इसी मॉडलिंग के सिलसिले में उनके फोटोग्राफ्स इधर उधर जाते रहते थे, फिल्म मेकर्स की नज़रें भी पड़ती रहती थी। 1989 की बात है, उन्हें मणिरत्नम का फ़ोन आया। मणिरत्नम उस ज़माने में बहुत बड़े फिल्म मेकर हुआ करते थे। पहले तो अरविंद स्वामी को यकीन ही नहीं हुआ कि मणिरत्नम उन्हें फ़ोन कर रहे हैं। फिर उनसे कहा गया कि आपको ऑडिशन पर आना है।
अब मणिरत्नम ने फ़ोन किया था तो पहुँच गए ऑडिशन पर। ऑडिशन पर पहुँचे तो पता चला कि ये जिस फ़िल्म के लिए कास्टिंग हो रही है उसका नाम है थलपति और इसमें ममूटी भी हैं और रजनीकांत भी हैं। अब इतने दो बड़े सुपरस्टार्स का नाम सुनकर अरविंद स्वामी को पूरी तरह से यकीन हो गया कि उनका सिलेक्शन इस फ़िल्म में तो होगा नहीं, उन्होंने आज तक कोई फ़िल्म में काम ही नहीं किया है। अच्छा, ये जो रोल था, ये रोल था एक बहुत ही सीधे साधे कलेक्टर का, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का, जो बहुत सीधा साधा है। और मणिरत्नम को लग रहा था कि ये जो बहुत सीधा साधा सा लड़का दिखता है अरविंद स्वामी, जो आजकल मॉडलिंग कर रहा है, ये इस रोल के लिए परफेक्ट है। खैर, मन मारकर उन्होंने ऑडिशन तो दे दिया, लेकिन वो सिलेक्ट हो गए और मणिरत्नम ने खुद उन्हें फ़ोन करके कहा कि आप सिलेक्ट हो गए। अब अरविंद स्वामी ने कहा कि मैं अभी सिर्फ 19 साल का हूँ, एक साल पहले ही बालिग हुआ हूँ, मैं इतना बड़ा डिसीजन नहीं ले सकता कि मैं फ़िल्मों में काम करूँ। मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट का बेटा हूँ और मेरे पिता को तो ये सब पसंद भी नहीं है, वो तो मुझे डॉक्टर भी नहीं बनने देना चाहते, वो तो कहते हैं कि आप सिर्फ मेरा बिजनेस संभालिए। ये सुनकर मणिरत्नम ने कहा कि ठीक है, मैं आकर आपके पिता से बात करता हूँ। अब अरविंद स्वामी के पिता से बात करने के लिए, वी डी स्वामी से बात करने के लिए मणिरत्नम खुद घर आते हैं और उनके पिता को बैठकर कन्विंस करते हैं। किसी तरह पिता तैयार हो जाते हैं और उन्हें वो फिल्म करने की इजाज़त मिल जाती है। फिल्म आती है और एक बड़ी हिट साबित होती है। जाहिर है रजनीकांत और ममूटी दो बड़े सुपरस्टार्स हैं तो फिल्म तो हिट होनी ही थी। अब इसमें जो परफॉर्मेंस थी अरविंद स्वामी की, उससे काफ़ी प्रभावित होते हैं मणिरत्नम कि तुम्हारी पहली फिल्म में लग ही नहीं रहा है, अब मैं तुम्हें एज अ हीरो लॉन्च करना चाहता हूं। और वो प्लान करते हैं फिल्म रोजा। रोजा ये जो फिल्म आई थी, ये असल में जो उस समय कश्मीर में आतंकवाद पनप रहा था उस पर थी और एक बहुत सीधे साधे अफसर की कहानी थी, ऋषि कुमार की कहानी थी, जो जिसे आतंकवादी पकड़ लेते हैं। और उस ज़माने में उसके जो गाने थे वो काफ़ी पॉपुलर हो रहे थे। पहले ये फिल्म तमिल में रिलीज़ हुई और तमिल में रिलीज़ होते ही इस फिल्म ने एक अलग ही हाहाकार मचा दिया कि भाई ये तो बहुत ही गजब फिल्म बन गई है। अब 92 में फिल्म आती है रोजा, तमिल में बहुत बड़ी हिट हो जाती है। इसके बाद से हिंदी में रिलीज़ किया जाता है और हिंदी में रिलीज़ होते ही अरविंद स्वामी को यह मान लिया जाता है कि Arvind Swamy is the next big thing. बहुत बड़े स्टार बन गए थे वो। रातों रात गाने लोकप्रिय हो गए, उनका जो स्टाइल था, उनके चेहरे की जो मासूमियत थी, सब बहुत पसंद की जाने लगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये सब कुछ बहुत लंबे समय तक रहने वाला नहीं था, क्योंकि उनके पिता ने जब रोजा हिट हुई और हर तरफ बात हो रही थी, उनके पिता ने उन्हें बुलाया अपने पास और बोले कि तुमने ये क्या शुरू कर दिया है फिल्मों में काम करना, मैं चाहता हूँ कि तुम जाकर बिजनेस मैनेजमेंट की पढ़ाई करो, अभी यंग हो, बिजनेस में लगो, मेरे बिजनेस को बढ़ाओ। और आखिरकार अरविंद स्वामी को अपने पिता की बात माननी पड़ी। हालांकि इस बीच उन्हें कुछ तमिल फिल्में भी ऑफर हो गई थीं जिसमें उन्होंने काम किया था, लेकिन पिता की बात मानकर वो अमेरिका के नॉर्थ कैरोलिना चले जाते हैं और वहाँ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की पढ़ाई शुरू कर देते हैं। अभी उन्हें यहाँ आए हुए कुछ महीने ही हुए थे कि उन्हें खबर मिलती है कि उनकी माँ की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। अरविंद स्वामी अपनी माँ के बहुत करीब थे, हर बेटे की तरह। वो वापस आने का फैसला करते हैं, पढ़ाई छोड़कर वो वापस आते हैं, अपनी माँ के साथ कुछ वक्त बिताते हैं। इस बीच उनकी माँ कुछ समय बाद गुजर जाती हैं। अब अरविंद बहुत बुरी तरह टूट चुके थे। अरविंद इस सदमे से उबर पाते कि कुछ समय बाद उनके पिता का भी देहांत हो गया। अब अचानक ये जो इकलौता लाडला बेटा था अरविंद स्वामी, जिसकी उम्र उस वक्त कुछ 23-24 साल के करीब थी, वो अचानक से अनाथ हो गया था। वो बनना डॉक्टर चाहता था, लेकिन बन एक स्टार गया था। पिता चाहते थे बिजनेस संभाले, लेकिन अब पिता भी इस दुनिया में नहीं थे। उसे अपने पिता के बिजनेस को संभालने का तजुर्बा भी नहीं था। उसके समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे। अब बहुत उदास रहने लगे थे अरविंद स्वामी। एक दिन बैठे हुए थे उसी उदासी में कि उनके पास मणिरत्नम का फ़ोन आता है और कहते हैं मणिरत्नम कि ठीक है, जो होना था वो हो गया, मैं समझ सकता हूँ तुम्हारा दर्द, लेकिन तुम्हें अब ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, कुछ करना है। और ऐसा कहते हुए मणिरत्नम उन्हें एक फ़िल्म ऑफर कर देते हैं। फिल्म का नाम था बॉम्बे, जो 1995 में रिलीज़ हुई थी मनीषा कोइराला के साथ, जिसकी कहानी ये थी कि हिंदू लड़के को मुस्लिम लड़की से प्यार हो जाता है, फिर वो जातीय दंगों में फंस जाते हैं। अरविंद स्वामी को फिल्म की कहानी तो अच्छी लगी ही, साथ ही उन्हें लगा कि अब मैं घर से बाहर निकलूंगा तो थोड़ा जो माता-पिता की मौत के सदमे से मैं डिप्रेशन में जा रहा हूँ, उससे शायद मुझे बाहर आने में मदद मिलेगी। और अरविंद स्वामी इस फिल्म में काम करते हैं और एक बहुत बड़ी हिट फिल्म निकल कर आती है। एक बार फिर मणिरत्नम और अरविंद स्वामी का ये कॉम्बिनेशन कमाल कर देता है और वो पूरी तरह से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री पर भी छा जाते हैं। हर तरफ अरविंद स्वामी का ही जिक्र हो रहा था।
इस बीच उन्हें कुछ और फ़िल्में भी ऑफ़र होती हैं। वो कुछ और हिंदी फ़िल्मों में भी काम करते हैं। एक जूही चावला के साथ आई थी सात रंग के सपने। ऐसे कई फ़िल्में और आई उनकी। लेकिन वो फ़िल्में कोई खास चल नहीं रही थी। फिर भी अरविंद स्वामी को काम मिल रहा था। साउथ से काफ़ी कॉल्स आ रहे थे, हिंदी फ़िल्मों के काफ़ी कॉल्स आ रहे थे और एक तरह से वो हर तरफ़ छाए हुए थे, हर तरफ़ उनका ज़िक्र हो रहा था। इस बीच सडनली उन्हें रियलाइज़ होता है कि वो बिज़नेस जो उनके पिता ने बरसों की मेहनत के साथ खड़ा किया था, अब वो बिज़नेस धाराशाही हो रहा है। अब तक 1998 आ चुका था और उनके पिता के बिज़नेस को जो लोग संभाले हुए थे, उनके साथ पुराने काम करने वाले, उनको भी ये लगा कि अगर अरविंद इसमें खुद इंटरेस्ट लें तो शायद ये बिज़नेस फिर से संभल सकता है। और अरविंद सब कुछ छोड़कर, अपने फ़िल्म इंडस्ट्री का करियर छोड़कर फैसला करते हैं कि मैं अपने पिता के बिज़नेस को फिर से संभालूँगा। वो करीब पाँच साल का ब्रेक लेते हैं फ़िल्मों से और अपने पिता के बिज़नेस को और अच्छे से स्टैब्लिश करने जाते हैं, जो कि नीचे की तरफ़ जा रहा था। किस्मत यहाँ उनका साथ देती है, वो जो नीचे की तरफ़ जा रहा करोड़ों का बिज़नेस था, वो पाँच साल की मेहनत के बाद एक बार फिर से ऊपर की तरफ़ जाने लगता है। और इस बार करोड़ों नहीं बल्कि अरबों खरबों तक पहुँचता है। विदेशों में वो काफ़ी अच्छे से अपने बिज़नेस को स्टैब्लिश कर देते हैं। इस बीच करीब 2003 का साल आ जाता है और ये वो समय था जब अरविंद स्वामी को ये लगने लगा था कि हाँ, अब मैंने अपने पिता के बिज़नेस को बहुत अच्छे से स्टैब्लिश कर लिया है, अब अगर मुझे ऑफ़र मिलते हैं तो मैं कुछ अच्छी फ़िल्में भी कर सकता हूँ। अरविंद स्वामी इस दिशा में सोच ही रहे थे कि उनके पास कॉल्स भी आने शुरू हुए और सब कुछ बहुत ठीक चल रहा था, लेकिन 2005 में कुछ ऐसा होता है जो एकदम से अरविंद स्वामी की ज़िंदगी बदल जाती है। 2005 ये वो वक्त था जब अरविंद स्वामी अपने पिता के बिज़नेस को भी स्टैब्लिश कर चुके थे। हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री और तमिल फ़िल्म इंडस्ट्री में एक बड़ा नाम थे। फ़िल्मों में वापसी की तैयारी कर रहे थे, ऑफर्स भी उन्हें मिल रहे थे, सब कुछ बहुत अच्छा था कि 2005 में उनके साथ एक हादसा होता है और इस हादसे में उनको रीढ़ की हड्डी में चोट आती है और जिस वजह से उनके शरीर का एक हिस्सा लकवाग्रस्त हो जाता है। लकवाग्रस्त होने के बाद ये बिस्तर पर आ जाते हैं और इस सबसे उबरने में उन्हें पाँच साल का वक्त लगता है और इन पाँच सालों में बहुत कुछ होता है। इन पाँच सालों में उनका शरीर बेडौल हो जाता है, वज़न बढ़ जाता है। 1994 में जिस गायत्री नाम की लड़की से उन्होंने शादी की थी, जिससे उनके दो बच्चे भी थे, वो 2010 में उन्हें छोड़ने का फैसला ले लेती है। यानी अब अरविंद स्वामी पाँच साल बिस्तर पर बिता चुके थे। कुछ हद तक उनकी जो बीमारी थी वो सही हुई थी, पूरी तरह से सही नहीं हुए थे। पर्सनल लाइफ में टूट गए थे।
करियर का कुछ पता नहीं था क्योंकि अब जब शरीर बेडौल हो चुका है, ऐसे में कितनी फ़िल्मों के ऑफ़र मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, ये तमाम तरह की बातें थीं। और एक बार फिर से उदासी का दौर शुरू हो चुका था उनकी ज़िंदगी में कि इस बीच मणिरत्नम का उन्हें फिर से फ़ोन आता है और मणिरत्नम कहते हैं कि तुम उठो, तैयारी करो, मैं तुम्हें फ़िल्म ऑफ़र कर रहा हूँ। अब आप सोचिए कि ये वही मणिरत्नम थे जिनकी थलपति की वजह से वो फ़िल्मों में आए थे, फिर रोजा ने उन्होंने हीरो बना दिया था, बॉम्बे से उन्होंने एक बार फिर से वापसी की थी। इस बार तकरीबन तकरीबन 18 साल के बाद मणिरत्नम फिर तैयार थे उन्हें सिनेमा के पर्दे पर पेश करने के लिए। इस बार तैयारी हो रही थी एक साउथ इंडियन फ़िल्म की, जहाँ उन्हें बहुत अच्छे से पेश किया जाना था। अरविंद फिर से खुद को तैयार करते हैं, फिर से वापसी करते हैं, लेकिन इस बार वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलता क्योंकि ज़ाहिर है इस बीच इंडस्ट्री ने उन्हें भुला दिया था। उनका शरीर बेडौल हो गया था, वो दिखने में उतने अच्छे नहीं दिखते थे, उम्र ज़्यादा हो गई थी, सर के बाल भी कम होने लगे थे और कहीं ना कहीं नए पौध के जो हीरोज़ हैं उनके बीच वो अब अपनी उम्र से काफ़ी बड़े लगने लगे थे। एक तो करियर भी उनका शुरू हुआ था 19 साल की उम्र में और 2010 आते आते वो 30 के हो चुके थे। तो ऐसे में अरविंद को ये लगा कि अब शायद मुझे वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा जैसा कि एक वक्त नब्बे के दशक में मिला था। लेकिन फिर भी उन्होंने कोशिश की और कुछ फ़िल्मों में उन्होंने काम करना शुरू किया। एक हिंदी फ़िल्म उनकी 2015 में आती है, डियर डैड, वो कुछ खास नहीं चलती है। इसके अलावा और भी कुछ फ़िल्में आई उनकी उनकी, लेकिन कोई भी फ़िल्म ऐसी नहीं रही जिसने दर्शकों के बीच में अपनी पहचान छोड़ी हो। हाँ, इस बीच ये ज़रूर होता रहा कि पॉजिटिव फ़िल्मों से अपना करियर शुरू करने वाले, मतलब पॉजिटिव रोल से अपना करियर शुरू करने वाले अरविंद स्वामी धीरे धीरे नेगेटिव किरदार करने लगे और अब भी वो यदा कदा कुछ फ़िल्मों में दिखाई दे जाते हैं, नेगेटिव रोल में दिखते हैं ज़्यादातर। फ़िलहाल वो अपने पिता का करियर संभाल रहे हैं और 2012 में उन्होंने दोबारा शादी भी कर ली है। इस बार वो पहले से ज़्यादा खुश हैं और ख़ुद को संभाले हुए हैं। बहुत लंबे समय से अरविंद स्वामी ने अपनी तरह का एक अलग स्ट्रगल किया है। बहुत रिच फैमिली में जन्म लेने के बावजूद उन्हें अपनी मर्ज़ी के फैसले लेने का मौका नहीं मिला। बनना डॉक्टर चाहते थे, किस्मत ने एक्टर बना दिया। पिता ने बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भेजा, लेकिन माँ की बीमारी के चलते वापस आए। वापस आए तो माँ और पिता दोनों नहीं रहे, फिर बिज़नेस संभालना पड़ा। इस बीच फ़िल्मों में भी एक्टिव रहे। फिर वो हादसा होता है जो उनकी पूरी ज़िंदगी को बदल देता है। शायद अगर वो हादसा नहीं हुआ होता, 2005 में जो हादसा हुआ था, तो शायद अरविंद स्वामी खुद को एक बहुत बड़े हीरो के तौर पर इस्टेब्लिश कर चुके होते, लेकिन शायद नियति को कुछ और ही मंजूर था। इसीलिए अरविंद स्वामी वो नहीं बन पाए जो शायद वो बन सकते थे या जो काबिलियत उनके अंदर थी या जिस तरह से उन्हें, उनको स्वीकारा था हमारी, हमारे देश की ऑडियंस ने। अपर्णा मुखर्जी के साथ वो 2012 में दोबारा शादी कर चुके हैं। पहली शादी से जो दो बच्चे हैं उनके साथ ही रहते हैं। तो उम्मीद है दर्शकों कि आप लोग जिस तरह से जानना चाहते थे अरविंद स्वामी के बारे में, उसे बताने में मैं कामयाब हुआ होऊंगा। आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे आप शेयर कर सकते हैं। फिलहाल अरविंद स्वामी इन दिनों अपने बिजनेस पर फोकस करते हैं। कभी-कभी फिल्मों में नज़र आते हैं, कुछ टीवी शोज़ में भी नज़र आते हैं। और वो अरविंद स्वामी जिसे हमने बॉम्बे और ओजा में देखा था, आज वो काफ़ी बदल चुका है। उम्मीद है अरविंद स्वामी के फैंस को भी ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप इसे शेयर ज़रूर करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ, आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी बातें ज़रूर लिखिए कि आपको और किन लोगों की ऐसी कहानियाँ सुननी है।